दिखने में भले ये ट्रेलर एक स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म लग रही हो, लेकिन असल में ये एक स्पोर्ट्स ड्रामा से कहीं ज्यादा है। समाज के एक तबके को बदल डालने की कहानी है, बुराई में अच्छाई और टैलेंट खोज लाने की कहानी है। trailer review करेंगे झुंड। ऑफ कोर्स इस फिल्म को एक बायोपिक फिल्म कहा जा सकता है क्योंकि ये फिल्म Vijay Barse नाम के एक प्रोफेसर की कहानी है जिसने स्लम एरिया के बिगड़े और अपराधी किस्म के बच्चों के अंदर एक टैलेंट देखा और उसे पॉजिटिव रूप में लेकर उन्हें फुटबॉल प्लेयर के रूप में परिवर्तित कर दिया। ट्रेलर की बात करें तो ये तीन मिनट के ट्रेलर में वही सब कुछ देखने को मिला है जिस कहानी का अंदाजा उन सबको पहले से है जो रियल Vijay Barse के बारे में जानते हैं या पढ़े हैं या देखे हैं। Satyamev jayate के पहले ही एपिसोड में प्रोफेसर Vijay Barse के जीवन और उनके कामों के बारे में बताया गया था। अब उन्हीं के जीवन पर इस फिल्म का निर्माण किया गया है जिसमें उनके जीवन को पर्दे पर जीवंत करने का जिम्मा Amitabh Bachchan को मिला है। एंड ऑफ कोर्स ट्रेलर के अनुसार वो झुंड में एक बार फिर दमखम लिए नजर आ रहे हैं। इसे एक स्पोर्ट्स ड्रामा वाले एंगल से जज करें तो जो एक खास पैटर्न स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म में देखने को मिलता है वो यहाँ भी दिखाई पड़ रहा है। इस तरह की फिल्मों में पहले एक नकारा टीम को संगठित किया जाता है एंड ऑफ कोर्स संगठित करने वाला ही लीड हीरो होता है। शुरुआत में कोई टीम में शामिल नहीं होना चाहता, फिर उन्हें मनाया जाता है, कुछ एक पॉजिटिव लोग भी टीम में शामिल हो जाते हैं, फाइनली टीम बनती है, फिर प्रैक्टिस का दौर शुरू होता है। अच्छा, इस प्रैक्टिस के दौर में चीज़ें संतुलित नहीं रहती, कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्लेयर गड़बड़ी करता रहता है ताकि फिल्म में ट्विस्ट बना रहे। जैसे तैसे मैचेस शुरू होते हैं और ढेर सारे उतार चढ़ाव के बाद मैच जीतकर एक हैप्पी एंडिंग दिखाई जाती है। हालांकि रियल लाइफ और रियल इंसिडेंट पर बेस्ड होने के बाद भी फिल्मों में इतना मिर्च मसाला डालकर इतनी लिबर्टी ली जाती है कि कई बार फिल्म कहानी रियल कहानी से बिल्कुल अलग बन जाती है। झुंड भी रियल इंसान की कहानी है, बट ऑफ कोर्स मिर्च मसाले के साथ फिल्म को ड्रामेटिक बनाकर दिखाया ही जाएगा। Amitabh Bachchan एक समाज सेवी प्रोफेसर के किरदार में Vijay Barse के जीवन में घटी घटनाओं को पर्दे पर दिखाने का काम कर रहे हैं। उनके डायलॉग डिलीवरी में जो पैनापन रहता है वो इस ट्रेलर में भी देखने को मिलता है। इस एज में भी उनका इस तरह का पावरफुल परफॉर्मेंस निश्चित तौर पर युवा कलाकारों के लिए किसी प्रेरणा से कम नहीं है। रियल हीरो Vijay Barse 2001 में नागपुर के हिस्लॉप कॉलेज में स्पोर्ट्स टीचर थे और उन्होंने ही वहां के स्लम एरिया के बच्चों में एक टैलेंट देखा और एक सॉकर टीम बनाई। जब Sairat फिल्म के डायरेक्टर नागराज Vijay Barse से पहली बार मिले तो उन्होंने विजय जी से पूछा कि आपने Sairat फिल्म देखी है, तो जवाब मिला नहीं। फिर नागराज ने पूछा आपने जिंगाट गाना सुना है, तो वो मुस्कुरा दिए। तब नागराज ने बताया कि इस फिल्म को उन्होंने ही डायरेक्ट किया है। 2012 में भी इस कहानी पर फिल्म बनाने की पहल की गई थी, लेकिन बात आगे नहीं बढ़ पाई और प्रोजेक्ट डब्बा बंद हो गई। मराठी ब्लॉकबस्टर फिल्म Sairat के न केवल दोनों लीड एक्टर्स इस फिल्म का हिस्सा हैं, बल्कि इस फिल्म के निर्देशक भी वही है जिन्होंने Sairat फिल्म बनाई थी, यानी नागराज मंजुले। तो ब्लॉकबस्टर फिल्म देने वाली इस तिगड़ी में जब शहंशाह का आगमन होगा तो निसंदेह दर्शकों को एक और धमाका देखने को मिल सकता है। फिलहाल कहानी वैसी ही लग रही है जैसे एक आम sports drama film की होती है, बट जिस प्रकार से दीवार की कहानी पुष्पा फिल्म में दिखती है, लेकिन एग्जीक्यूशन और परफॉर्मेंस पुष्पा को दीवार से अलग बनाती है, यानी एक इंसान का अपने क्षेत्र में सबसे ऊंची गद्दी पर बैठने के लिए संघर्ष की कहानी। उसी प्रकार से झुंड के ट्रेलर को देखकर भी कहा जा सकता है कि यह भी चक दे इंडिया और गोल्ड जैसी फिल्मों की कहानी से मिलती जुलती होने के बाद भी अपनी एक अलग पहचान बना सकती है, क्योंकि यहाँ जीतने के लिए जो टीम बनती है वो स्लम एरिया से है। हालांकि स्लम्स के ऊपर इससे पहले भी काफ़ी सारी कहानियां बन चुकी है, बट स्टिल इसमें स्पोर्ट्स को बीच में रखकर बनाए जाने से ये फिल्म कुछ अलग बन जाती है। फिल्म को रिलीज करने की तारीख रखी गई है चार मार्च, और तब हम देख सकेंगे कि Amitabh Bachchan और उनके द्वारा ट्रेंड बच्चे मैदान मार पाते हैं या नहीं। Have a nice day.